Welcome back. आखिरकार Mi TV 5X Indian market में लॉन्च कर दी गई है, जो कि MI की तरफ से इनकी 2021 की नई स्मार्ट टीवी सीरीज है। तो आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम इस नए स्मार्ट टीवी सीरीज के बारे में डिटेल में जानेंगे, जानेंगे क्या कुछ नया देखने मिल रहा है, क्या है स्पेसिफिकेशंस, और सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कि क्या आपको Mi TV 5X series buy करना चाहिए या फिर नहीं। मैं अपना ओपिनियन भी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ और वीडियो के एंड में हम कुछ और अदर टीवीज़ के साथ में क्विक कंपैरिजन भी करने वाले हैं। तो इन ऑल अगर आप Mi tv में इंटरेस्टेड हो तो ये वीडियो आप पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं, स्मार्ट टीवी लेने की प्लानिंग कर रहे हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, because इस चैनल पर मैं आपके लिए smart TVs and home appliances से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ। आइए चलिए वीडियो को यहाँ पर हम शुरू करते हैं। इस समय अगर मैं इंडियन स्मार्ट टीवी इंडस्ट्री की बात करूं तो MI इस समय इंडिया का नंबर 1 स्मार्ट टीवी ब्रांड है और लगभग यहां पर इन्होंने इंडिया में 6 मिलियन से ज़्यादा टीवीज़ को सेल किया है। लेकिन दोस्तों मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं मानता कि MI actual में इंडिया का नंबर 1 स्मार्ट टीवी ब्रांड है, सबसे बेस्ट टीवीज़ बनाता है, because जितने भी टीवीज़ आज तक मैंने MI के यूज़ करे हैं, मुझे किसी भी टीवी में एक्चुअल में वो नंबर 1 वाली बात नहीं देखने मिली है। अब सवाल आएगा कि फिर नंबर 1 कैसे? नंबर 1 सेल्स के मामले में है और इंडिया में जो टीवीज़ बिकती हैं MI की, रियलमी की और वन प्लस जैसे स्मार्टफोन ब्रांड्स की, ये सिर्फ और सिर्फ उनके नाम की वजह से बिकती है। लोगों को ऐसा लगता है कि जो क्वालिटी, जो प्राइस, जो स्पेसिफिकेशंस उनको उनके स्मार्टफोन में देखने मिलते हैं, वही सेम चीज़ जो है वो स्मार्ट टीवी से भी एक्सपेक्ट करते हैं और इस वजह से लोग जो है आंख बंद करके टीवी बाय कर लेते हैं। लेकिन मैं आज फिर से आपको कहूँगा कि अगर आप किसी भी स्मार्टफोन ब्रांड का टीवी बाय कर रहे हैं तो एक बार ब्रांड को थोड़ा सा साइड रखिए और टीवी में एक्चुअल क्या दिया जा रहा है वो चेक कर लीजिए और फिर बाय कीजिए। वेल, टीवीज़ अच्छी होती है, मैं टीवी को बुरा नहीं कह रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि हर एक कंज्यूमर जो है वो अवेयर हो। वेल, बात कर लेते हैं यहाँ पर हम टीवी के और अदर टॉपिक जा रहा हूँ मैं। तो यहाँ पर Mi TV 5X launch किया गया है, जो कि Mi TV 4X का सक्सेसर है। Mi TV 4X की बात करूँ तो वो एक एवरेज टीवी थी, बहुत ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता हूँ मैं उसको, एक डिसेंट टीवी कहूँगा मैं। तो यहाँ पर अब उसका ही सक्सेसर लॉन्च किया गया है जो कि है Mi TV 5X और ये मेरे हिसाब से थोड़ा सा बेहतरीन लग रहा है। वेल, यहाँ पर आपको तीन varents मिलते हैं, 43 इंच, 50 इंच और 55 इंच के स्क्रीन साइज के साथ, और ये तीनों ही टीवीज 4K TVs हैं। सबसे पहले बात करते हैं लुक्स एंड डिज़ाइन की। तो इस बार यहाँ पर जो MI की टीवी है लुक के मामले में काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर आपको मेटेलिक डिज़ाइन मिल जाता है और इसके अलावा यहाँ पर आपको मेटेलिक टेबल स्टैंड भी दिया गया है, तो जो ड्यूरेबिलिटी है वो काफ़ी अच्छी होने वाली है। और इसी के साथ यहाँ पर जो बेजल्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा थिन है, तो ओवरऑल देखा जाए तो लुक के मामले में टीवी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। वेल, यहाँ पर अगर हम बात करें इन टीवीज़ के टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस की, तो इन टीवीज़ में पैनल कौन सा मिलता है, VA, IPS या फिर ADS। TV में ब्राइटनेस कितने निट्स की मिलती है, इसी के साथ टीवी में कॉन्ट्रास्ट रेशो कितना मिलता है, इसके बारे में इस बार भी MI ने कहीं पर भी कुछ भी स्पेसिफाई नहीं किया है, ना ही लॉन्च इवेंट में, ना ही अपनी वेबसाइट पर, और ना ही MI इन चीज़ों का हमें जवाब देती है। मैंने बहुत बार मेल करा है, इससे पहले भी बहुत सारे लॉन्च इवेंट हुए हैं, मैं मोस्टली हर ब्रांड को मेल करता हूँ पूरे डिटेल स्पेसिफिकेशन के लिए और मोस्ट ऑफ द ब्रांड का कोई भी रिप्लाई नहीं आता है। तो इस बार भी यहाँ पर टीवी में ब्राइटनेस कितनी मिलती है, पैनल कौन सा है, कॉन्ट्रास्ट रेशियो कितना मिलता है, इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, किसी भी टीवी के लिए ये तीनों ही स्पेसिफिकेशंस बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। इससे ही आपको पता चलता है, यानी ये की स्पेसिफिकेशंस हैं, इसके बेसिस पर आप आइडिया लगा सकते हो कि आपको टीवी में पिक्चर क्वालिटी कैसी मिलेगी। और बाकी के जो ब्रांड्स टर्मिनोलॉजीज यूज़ करते हैं, डॉल्बी विजन, डॉल्बी एटमॉस, ये सिर्फ और सिर्फ आपको अट्रैक्ट करने के लिए बताए जाते हैं और ये सारे फीचर्स एक्चुअल में टीवी की ब्राइटनेस पर डिपेंड करते हैं और यही ब्रांड्स जो है वो हमसे छुपाते हैं। वेल, यहाँ पर बात करते हैं अदर फीचर्स की जो कि उन्होंने बहुत ज़्यादा हाईलाइट करके बताए हैं। तो टीवी में आपको सभी एच डी आर फॉर्मेट्स का सपोर्ट मिल जाता है, like Dolby Vision, H D R ten plus, H D R और एच एल जी का सपोर्ट आपको टीवी में दिया गया है। इस बार यहाँ पर Xiaomi ने अपने विविड पिक्चर इंजन को इंप्रूव किया है और यहाँ पर आपको विविड पिक्चर इंजन 2 देखने मिलता है। इसी के साथ इन सभी टीवीज में आपको एडेप्टिव ब्राइटनेस का फीचर मिल जाता है। बेसिकली इन सभी टीवीज में आपको एक लाइट सेंसर दिया गया है जो कि रूम की लाइटनिंग कंडीशन के अकॉर्डिंग टीवी की ब्राइटनेस को एडजस्ट करता है। तो ये फीचर यहाँ पर दिया गया जो कि काफी अच्छी बात है यहाँ पर। इसी के साथ यहाँ पर आपको MEMC का भी सपोर्ट देखने मिल जाता है। टीवी में आपको 94% DCI-P3 colour gamut देखने मिल जाता है, तो जो कलर्स होंगे इस टीवी में वो भी थोड़े से अच्छे यहाँ पर आपको देखने मिलेंगे। बस यहाँ पर मैं आशा करता हूँ कि टीवी में ब्राइटनेस आपको अच्छी मिले। तो ये सारे जो फीचर्स यहाँ पर बताए गए हैं उन सबका जो कॉम्बिनेशन है वो आपको काफ़ी अच्छी और काफ़ी बेहतरीन पिक्चर क्वालिटी प्रोवाइड कराने वाला है। वेल, बात करते हैं साउंड डिपार्टमेंट की। तो इस बार MI ने अपने साउंड डिपार्टमेंट को काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव किया है। Last time Mi TV 4X में सिर्फ 20 वॉट के स्पीकर्स देखने मिल रहे थे जो कि काफ़ी बिलो एवरेज साउंड दे रहे थे, लेकिन इस बार यहाँ पर जो 43 इंच वाला वेरिएंट है उसमें हमें 30 वॉट के स्पीकर्स मिलते हैं और बाकी जो 50 एंड 55 इंच वाला वेरिएंट है वहां पर हमें 40 वॉट के स्पीकर्स दिए गए हैं। एंड इसी के साथ यहाँ पर हमें डॉल्बी एटमॉस एंड DTS का भी सपोर्ट दिया गया है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, यहाँ पर उन्होंने ऑडियो डिपार्टमेंट को इंप्रूव किया है एंड 40 वॉट के स्पीकर्स आपको मिल जाते हैं तो ऑडियो भी काफ़ी ज़्यादा लाउड होगी एंड डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट तो आपको यहाँ पर मिलता ही है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो picture quality and audio quality को यहाँ पर पिछले साल वाले वेरिएंट से इंप्रूव किया गया है एंड काफ़ी अच्छी बात है यहाँ पर। वेल, इसके अलावा बात करी जाए यहाँ पर ऑपरेटिंग सिस्टम की तो एंड्रॉइड 10 देखने मिलता है। पैचवॉल 4 यहाँ पर आपको देखने मिलने वाला है। पैचवॉल के बारे में नहीं पता तो बता दूं, पैचवॉल बेसिकली एक यूजर इंटरफेस है जो कि आपको डिफरेंट डिफरेंट OTT platform से कंटेंट रिकमेंड करता है आपके रिक्वायरमेंट और आपके प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर पैचवॉल का ही आपको फोर्थ वर्जन देखने मिलता है। यहाँ पर कुछ ऐसे एक्स्ट्रा ऐड करी गई हैं, लगभग यहाँ पर 150 फ्री लाइव चैनल्स आपको देखने मिल जाते हैं। इसी के साथ यहाँ पर IMDb के साथ में पार्टनरशिप करी गई है तो आपको जो है एक स्पेसिफिक सेक्शन मिलेगा जहां पर आप IMDb recommended movies को देख पाएंगे और रेटिंग्स के थ्रू आप जो है वो एक बेस्ट मूवी चूज कर पाएंगे। बेसिकली यहाँ पर टाइम सेव होगा, आप इजीली ढूंढ पाएंगे कि आपको कौन सा कंटेंट देखना चाहिए। एंड इसी के साथ जैसे हमने रियलमी और वन प्लस के टीवीज में देखा कि उनके टीवीज में आपको हैंड फ्री वॉइस कमांड का सपोर्ट मिल रहा है, तो सेम अब यहाँ पर आपको Mi TV 5X में भी ये फीचर देखने मिलता है। तो आप डायरेक्टली ओके गूगल बोल के जो है अपना कमांड दे सकते हो, आपको रिमोट के थ्रू कमांड देने की कोई ज़रूरत यहाँ पर नहीं पड़ेगी। तो far field voice recognition system आपको यहाँ पर मी की टीवी में दिया गया है। इसके अलावा आपके जो आईओटी डिवाइसेस हैं उनको भी आप जो है टीवी में मॉनिटर कर सकते हो। यहाँ पर बात करी जाए अगर प्रोसेसर की, तो यहाँ पर आपको 64 बिट क्वाड कोर प्रोसेसर मिल जाता है जो कि बेस्ड है आर्म कॉर्टेक्स A55 पर। माली G32 GPU मिल जाता है। तो प्रोसेसर और जीपीयू यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा दिया गया है, परफॉर्मेंस आपको अच्छी मिलने वाली है। Two G B RAM, sixteen G B internal storage मिल जाता है यहाँ पर। डुअल बैंड वाईफाई, ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट यहाँ पर दिया गया है। तीन एच डी एम आई पोर्ट है और तीनों के तीनों H D M I two point one port है, बाकी दो आपको USB 2.0 मिल जाते हैं। इसके अलावा बाकी सारे रिक्वायर्ड एसेंशियल पोर्ट्स भी आपको टीवी में दिए गए हैं। यहाँ पर आपको जो H D M I two point one port मिलता है ये ई आर्क सपोर्ट करता है और ऑटो लो लेटेंसी मोड भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो अगर आप एक बजट गेमिंग टीवी ढूंढ रहे हो तो ये आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन निकल कर आ सकता है। बाकी यहाँ पर टीवी का जो बैक पैनल है वो भी यहाँ पर थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाया गया। तो यहाँ पर आपको कार्बन फाइबर कोटिंग देखने मिल जाती है जो कि थोड़ा सा लुक को एनहांस करती है। तो ये थे इन टीवीज़ के डिटेल स्पेसिफिकेशंस। और यहाँ पर अगर मैं स्पेसिफिकेशन के हिसाब से बात करूँ तो ये जो टीवीज़ हैं ये काफ़ी अच्छे ऑप्शन निकल कर आते हैं। यहाँ पर आपको सारे लेटेस्ट फीचर्स भी मिल जाते हैं। ओवरऑल एक कंप्लीट पैकेज मिल रहा है सभी लेटेस्ट फीचर के साथ में और यहाँ पर इंप्रूवमेंट भी करी गई है। लेकिन यहाँ पर कुछ जो डाउट है वो मेरे मन में अभी भी है, जिस वजह से मैं आपको इन टीवीज़ को 100% नहीं रिकमेंड कर सकता हूँ कि जाइए बाय कर लीजिए। और वो वही सवाल है कि पैनल कौन सा मिलता है, ब्राइटनेस कितनी है और कॉन्ट्रास्ट रेशियो कितना है। Because ये ये जो चीज़ें हैं जब तक मुझे पता नहीं चलेंगी तब तक मैं यहाँ पर आपको एक आइडिया नहीं दे सकता हूँ कि पिक्चर क्वालिटी को कैसी मिलेगी। वेल, अगर यहाँ पर आपको आईपीएस पैनल देखने मिलेगा और टीवी में 300, 320, 350 निट्स के आसपास ब्राइटनेस देखने मिले, देन आप टीवी को डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। बिकॉज आईपीएस पैनल में आपको जनरली ब्राइटनेस जो है वो 300 निट्स के आसपास ही देखने मिलती है। एलजी की टीवी में भी आपको लगभग 320 तक ही ब्राइटनेस देखने मिलती है। तो अगर आईपीएस पैनल के साथ ये टीवी आपको देखने मिलती है देन आप जो है इस टीवी को बाय कर सकते हैं अगर ब्राइटनेस कम भी हो तो। लेकिन अगर इस टीवी में वीए पैनल मिलता है और ब्राइटनेस आपको 250, 280 निट्स की मिलती है, देन उस केस में मैं कहूँगा कि उतना ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन नहीं है। हालांकि आप ले सकते हो लेकिन मैं उतना ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा। बाकी इसके अलावा टीवी के जो स्पेसिफिकेशंस है वो काफ़ी अच्छे हैं। टीवी का जो सॉफ्टवेयर है वो आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेगा। सारे लेटेस्ट फीचर्स यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। एंड टीवी की प्राइसिंग की बात करी जाए, जो 43 इंच वाला जो वेरिएंट है वो यहाँ पर इस समय आपको 32,000 रुपीज़ का मिल रहा है। काफ़ी अच्छी प्राइसिंग रखी गई है, ना ही काफ़ी ज़्यादा है ना ही काफ़ी कम है, एक अच्छी प्राइसिंग यहाँ पर रखी गई है। 50 इंच वाला जो वेरिएंट है वो यहाँ पर 42,000 रुपीज़ का मिल रहा है। और यहाँ पर जो 55 इंच वाला है ये आपको 58,000 रुपीज़ का मिल रहा है। तो प्राइसिंग की यहाँ पर अगर बात करी जाए तो 43 इंच और 50 इंच वाले varents आपको थोड़े अच्छी प्राइस पॉइंट में मिल जाते हैं, लेकिन 55 इंच वाला अगर थोड़ा और कम में मिलता तो काफ़ी अच्छी बात होती। तो डेफिनेटली आप इस टीवी को ले सकते हैं, लेकिन अगर आप यहाँ पर मेरा एक डिटेल रिव्यू वीडियो चाहते हैं तो थोड़ा सा वेट कर लीजिए। जैसे ये टीवीज ऑफलाइन स्टोर्स में अवेलेबल होते हैं मैं जाकर टेस्ट करूंगा और उसके बाद आपके लिए एक डिटेल रिव्यू वीडियो जरूर लेकर आऊँगा और फिर उसके बाद आप बाय कर सकते हैं। टीवी की जो सेल है वो सेवेंथ सितंबर से शुरू होने वाली है। और एक और बात बता दूं, जैसे ही एक दो हफ्ते हो जाएंगे सभी टीवीज़ की प्राइसेस इंक्रीज होने वाली है। ये हिस्ट्री रही है, सारे ब्रांड्स अभी यही कर रहे हैं, इवन सैमसंग, सोनी, एलजी भी यही ट्रेंड फॉलो कर रहे हैं। जैसे ही थोड़ा टाइम होता है लॉन्च होने के बाद अपनी प्राइसेस को इंक्रीज कर देते हैं। बाकी इसके कंपैरिजन में आपको वन प्लस मिल जाएगा, Oneplus U one S, OnePlus को मैंने खुद यूज़ करा है, इवन मैंने अनबॉक्सिंग भी करी है, डिटेल रिव्यू वीडियो भी किया है मैंने चैनल पर, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। कंपैरिजन की बात करी जाए तो इन शॉर्ट बोलूँ तो वन प्लस के मुकाबले एम आई जो है मुझे थोड़ा सा बेहतर लग रहा है इन टर्म्स ऑफ प्राइस और इन टर्म्स ऑफ फीचर, तो आप एम आई कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन डिटेल वीडियो का आप वेट कीजिए, इतने जल्दी डिसीजन मत लीजिए। बाकी ये वीडियो कैसा लगा है आप नीचे मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी कुछ रिकमेंडेड टीवीज की लिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।